सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमतकारी उपायों के वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ व्याभवनाच शर्मा दोस्तों 12 अप्रेल 2022 को राहु केतू का गोचर होने जा रहा है राहु केतू का राशी परिवर्तन होने जा रहा है तो बहुत सारे दर्शकों ने हमसे प्रश्न किया कि इसके बारे में 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा उसको आप विस्तार से बताईए और जिनके लिए ये अशुब है सामाने रूप से उन्हें क्या उपाय करना चाहिए तो मैं आपको 12 राशियों के लिए राहु केतू के राशी परिवर्तन का क्या प्रभाव रहेगा क्या फलादेश रहेगा वो तो बताऊंगा यह 18 महीने तक कि को इनका परणाम मिलेगा साथे साथ कुछ ऐसे उपाय भी बताऊंगा जो किसी भी राशी का जातक उसको करके लाव ले सकता है तो मेश से लेकर के मीन तक की समेट सभी 12 राशियों पर राहु केतू के इस राशी परिवर्तन का मिला जुला प्रभाव रहेगा खास्तोर पर पांच ऐसी राशिया होंगी जिनके लिए बहुत ही मुश्किल कठिन समय कहा जा सकता है जीवन में ग्रह नक्षत्र भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं ग्रहों की दशा खराब होने से जीवन पर शुब और अशुब प्रभाव देखने को मिलता है इसके च राहुकेतू की इस्तिति व्यक्ति के पॉक्ष में न होने से उसका जीवन जो है बहुत सारी परेशानियों से घिर जाता है हर कार्व में विग्ण रुकावटें और बाधाएं आने लग जाती है इन सब चीजों के कारण तनाव इतना बढ़ जाता है कि इस्तितियों को समह हाल पाना बहुत मुश्किल हो जाता इसी कारण से लोग राहु केतू क्या नाम सुनते ही जो है घबरा जाते हैं राहु 12 अप्रेल 2022 को मेश राशी में प्रवेश करेगा और केतू तुला राशी में प्रवेश करेगा ये दोनों ही ग्रहें वक्री चाल चलते हैं वक्री अर करते हैं मेश मेश राशी के स्वामी ग्रह मंगल है के तु भी इसी दिन शुक्र राशी में शुक्र की राशी तुला में गोचर करेंगे मेश राशी में राहू और के तु अठारा महीने तक रहने जा रहे हैं राहू के तु के राशी परिवर्तन के दौरान पांच राशियो सब्सक्राब में गोचर करेगा इस दोरान आपको अचानक से कुछ खर्चों का सामना करना पड़ सकता है आपकी वाणी में पहले से कहीं ज्यादा कटुता आ सकती है परिवार में किसी से सम्मंद बहुत जादा खराब हो सकते हैं गले और दांतों में समस्या सकती है मीन राश के लिए के तु जब तक वरिशिक में रहेगा तब तक ये परिवार में संबंद को बिगाड़ करके रखेगा धार्मिक यात्रा के योग बनाएगा आपका भाग या आपका साथ नहीं देगा आप कड़ी मेनत करके ही सफलता प्राप्त कर सकते हैं इसके बाद अपरैल के मह कोई चोट लग सकती है एक्सिडेंट वगरा हो सकता है और तवचा में संक्रमन यह दे सकता इसकिन इंफेक्शन या एलर्जी वगरा भी आपको दे सकता है धन कमाने के नए सुरोत का पता आपको चलेगा किसी भी प्रकार का निवेश करने से आपको इस दौरान बचना चा तक राहु केतू का जो राशी परिवर्तन है यह अगले 18 महीने किस तरीके से हमको आपको प्रभावित करेगा अब हम लोग जानते हैं कि सामान ये रूप से राहु केतू का कैसा उपाय करना चाहिए जिसके लिए इनका राशी परिवर्तन बहुत खराब है उनके लिए तो जो उपाय में राहु केतू के बताने जा रहा हूं ये सभी राशी के जातकों के लिए इन दौरान बहुत जरूरी है जिस दौरान ये बहुत अशुब इस्थिति आपको अशुब परिड़ाम किसी व्यक्ति को मिलने वाला है उनके लिए अगर आप भी राहु केतू के बहुती सरल उपाय बताता हूं उनको आप करके लाब ले सकते हैं पहले मैं आपको राहु की अशुब इस्तिती से अशुब प्रभावों से बचने के कुछ चमतकारी टोटके बता रहा हूं राहु की अशुब इस्तिती से बचने के लिए नियमित रूप से भगवान श्वाए मंत्र का जाप करें या फिर भगवान शिव के अलग-अलग मंत्र हैं ओम दारिद्र दुख दहनाए नमद शिवाए महा मिरतुञ्जे मंत्र आप किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं वहीं शिवलिंग के सामने बैठ करके नियमित रूप से शिव चालीसा का पाठ करने स भी बहुत अच्छा लाब मिल सकता है शिव जी की पूजा अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो राहु केतु के प्रभावों में चमतकारी रूप से आपको लाब मिलता है दूसरा हुपाई है कि कुंडली में राहु से जुड़े दोश होने पर किसी योग ये पंडित ना कर सकते हैं इससे भी राहु केतु के प्रभावों में लाब मिलता है तीसरा उपाई है कि मानिता है कि राहु के कश्टों से बचने के लिए उड़द गरम कपड़े सरसों काला फूल राई आदी जैसी चीजों का अपने सामर्थ के नुसार शनिवार को किसी गरीब को य यह राहु का बीज मंत्र या राहु का वैदिक मंत्र जो है उसका आपको असी हजार जाप कराना चाहिए कल्यूगम चतुरगुणम प्रोक्तम के नुसार चारगुना प्लस दशांच करते हैं तो असी हजार की संख्या राहु के मंत्र जाप के लिए और 75,000 की टोटल मंत्र संख्या केतू के मंत्र जाप के लिए बनती है तो वो आपको किसी योग्य ब्रामन से नियत समय के अंदर-अंदर करा लेना चाहिए इस से आपको काफी राहत मिल जाएगी राहु के तुकी पीड़ा से और राहु के लिए जो बीज मंत्र है वो आपको यहां डिस्क्रिप् अब हम लोग बात करेंगे केतू के अश्यो प्रभाव से दुश प्रभाव से बचने के कुछ उपायों की केतू से जुड़े अश्यो प्रभावों से बचने के लिए सबसे पहले तो केतू के बीज मंत्र ओम स्राम स्रीम स्राम सह केत्वे नमा मंत्र का आपको जाप करा करक मैंने बताया कि कल्योगम चतुरगुडम प्रोक्तम के नुसार कल्योग में चारगुना मंत्र जाप करने का नियम शास्त्रों में बताया गया है इसके अलावा केतु के प्रभावों से बचने के लिए घर में चितकबरा कुट्ता या फिर चितकबरे रंग की गाये आप पालें उसकी सेवा करें अगर आप ऐसा करते हैं तो यह बहुत अच्छा आपको लाब देता है इसकी जितनी सेवा करेंगे तो केतु का प्रभाव उत अगर विवार को आप इन चीजों का दान करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होता है बहुत ही शुब होता है तो दोस्तों आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी होई बातें गया इनकी बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती है वो निश रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मेरे चमतकारी उपाई जोतेश वास्तू तंत्रमंत्र दैनिक राजिफल वरत्योहार वैदिक पूजा पार्ट के लिए टेस्ट अब्रेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी घंटी के निशान को भी दबाएं जिससे कोई भी उपाय आपसे मिसना हो जाए परशान बिलकुल भी ना हो जीवन में यदि समस्या हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है आप अपनी किसी भी व्यक्तिकत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं यानि आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडी चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं टेलेफोनिक कंसल्टेशन फोन पे बात करना और दूसरा फेस टू फेस यानि परसनल मीटिंग के करना आप हमें फोन के माध्यम से इमेल और वाट्सअप के माध्यम से अप्वेंट्मेंट बुक कर सकते हैं हमारा नमबर है 999-0724131 आपको दो नमबर दे रहा हूँ इन दोनों नमबर पे वाट्सअप अवैलेबल है आप वाट्सअप करें 9818300146 यह हमारे ओफिस का दूसरा नमबर है अगर आप हमें इमेल करना चाहते हैं तो आप हमें इमेल कर सकते हैं हमारी इमेल आइडी नोट कर लीजे इस पर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं मित्रों आजकल फोन कॉल्स बहुत जादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं फोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं ऐसे में इमेल और वाट्सअप करना सबसे बहतर तरीका है धन्यवार